वान प्लस सेवन टी प्रो इंड्रोइट आउटो नोट वर्किंग प्रॉब्लम नावस्कार दोस्तों सु अगर आप सभी कातिकराच यूरूप चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल पे एंड्रोइट आउटो काम नहीं कर रहा है तो आप इस वीडियो को इस प्रॉ करें आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्फ हो जाएगा मैं आपको सॉल्वेशन के साथ कुछ सेटिंग से आपके हाइलाइट करके बता देता हो तो आप यहाँ पर वह भी देख लीजेगा ठीक है तो वीडियो को दोस्तों बीना देर के वह शुरू करते शुरू करने से पहले दोस्तों जाके आप चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को क्लिक करें टाकि आपको लेटेस अबडेट मिल सके अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमा राइट वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम की रिगार्डिंग पर आप ह आप नहीं कर रहें Android Auto तो आपको सबसे पहले तो मोबाइल रिस्टार्ट करना है रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों जाएए प्लेश्टर में सर्ट कीजिए Android Auto ठीक है ओके यहाँ पर आटो सर्ट नहीं क्या है Android Auto उसके बार आपको मिल जागा इस तरह के का ऑप्शन जाके सबसे पहले अपडेट कीजिए अपडेट करने के बाद यूज करके देखें अगर प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं होते तो स्ट्रॉल डाउन करें एप्स एंड नोडिफिकिशन पर जा होगा उसमें क्लिक करना हैud कि कर देना है इसका डेटा क्लिएर हो जाएगा नेक्स्ट आपको बेक करना है तो समयं एक ब्लुटूट आप करके जो लोइन डीवाइस क Soros य्टी यहां से आप करальной करकिन कर सकते है 와 सो मेटिकर ड़ूएड कर सकते है मेसें स्टेंग्स सारे साथ मोबाइल सोफवेर अगर अपडेट नहीं है तो सिस्टेम पर जाए और मोबाइल सोफवेर को अपडेट कर दीजिए सिस्टेम अपडेट पर जाके और जैसे दोस्तों आप अपडेट कर लोगे अपने मोबाइल को सारे प्रॉब्लेम सोल्फ हो जागा एंडुएट आउटो का ठीक है तो अगर आपको यह problem solve करना है तो simply आप इस solution को follow कर सकते हैं और दोस्तों सारे साथ में software update करने के बाद by any chance अगर आपको कभी भी problem आते तो आप अपने mobile को safe mode पे एक बार reboot जरू कर लीजिए कैसे करना है आपको power button पे press and hold करके रखना है switch off का option मिलेगा power off के option पे press and hold करना है दो सिगन के लिए tap and hold कीजिए cancel okay का option मिलेगा तो आपको करना है okay का option और आपको safe mode पे reboot करना होगा आपके mobile को ठीक है and then जाके ही आपका problem वह से solve हो जाएगा क्योंकि दोस्तों जब आपके mobile safe mode पे reboot होते सारे एक को बंद कर देते mobile को refresh कर देते problem solve हो जाते तो इस तरह के आप Android Auto के problem solve कर पाऊगे उमीद करते आपको यह वीडियो पसंद होगा thanks to watching